जय हिंद, welcome to success ek jid. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि indian coast guard में आपके GroupC की, जिसको हम सिविलियन बोलते हैं, नई वैकेंसी आउट हो चुकी है और इस भर्ती के बारे में जो भी आपकी कंप्लीट जानकारी है, आपकी कंप्लीट सिलेक्शन प्रोसेस है, वो हमने अलग से एक वीडियो में बताई हुई है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप वीडियो चेक कर सकते हैं, जहाँ से आपको क्या पता चलेगा कि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं और कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आपको पता है, अगर आप वीडियो देख चुके हैं कि आप यहाँ पर इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं, और अगर एलिजिबल हैं तो आपको जो फॉर्म अप्लाई करना है वो आपको ऑफलाइन तरीके से अप्लाई करना है। तो आपके फॉर्म को अप्लाई करने की जो भी आपकी कंप्लीट सिलेक्शन प्रोसेस है वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, ये आपकी भर्ती का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो हमने ओपन किया हुआ है और यहाँ पर जब आप बिल्कुल नीचे आएंगे तो आपका जो पेज है, पेज नंबर 8 है, इसके ऊपर जो आपका एप्लीकेशन का परफॉर्मा है ना वो आपको बताया गया है। यहाँ पे देखिएगा, ये जो इस प्रकार का परफॉर्मा है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। अब किस प्रकार से फिल करना है, क्या कुछ जानकारी आपको यहाँ पर जो है इंपॉर्टेंट जानकारी पता होनी चाहिए, चलिए वो आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो आपका परफॉर्मा है आपको यहाँ पर इसको प्रिंट आउट करवा लेना है। अब इस बारे में कंफ्यूज आपको नहीं होना है। आपको नॉर्मली क्या करना है, साइबर कैफे वाले के पास जाना है और आपको बताना है कि indian coast guard में जो आपकी नई वैकेंसी आई है उसका आपको ऑफलाइन फॉर्म चाहिए, तो वो आपको प्रोवाइड करवा देगा, या फिर कहीं से भी जो दुकान आपको ऑफलाइन फॉर्म प्रोवाइड करवाती है वहाँ से जाकर इस फॉर्म को आप लोग जो है प्राप्त कर सकते हैं। अब सबसे पहले इस फॉर्म को आपको फिलअप करना है, तो किस जगह क्या कुछ फिल करना है वो देखते रहिएगा। सबसे पहले आपको लिखना है कि पोस्ट अप्लाइड फॉर, यानी कि आप किस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वो पोस्ट का नाम यहाँ पर आपको लिख देना है। Then आपको क्या करना है, नीचे आना है और नीचे आने पर यहाँ पर आपको बताना कि पोस्ट अप्लाइड फॉर, आपको फिर से क्या करना है कि यहाँ पर जिस पोस्ट के लिए फॉर्म आप अप्लाई करेंगे ना उस पोस्ट का फिर से यहाँ पर आपको अपना नाम जो है वो लिख देना है। ओके, और यहाँ पर एक आपके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि अगर यहाँ पर आप इस फॉर्म का प्रिंट आउट नहीं निकलवाना चाहते हैं ना, तो आप वीडियो देखते रहिएगा और वीडियो में जो भी मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ, आप एक प्लेन पेपर लीजिएगा, कोरा पेपर लीजिएगा और उस पेपर पर जो भी यहाँ पर आपको चीज़ देखने को मिल रही है बिल्कुल सेम टू सेम लिखते रहिएगा, क्योंकि इस फॉर्म को आप अपने खुद हाथ से लिख कर भी अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पर फॉर्म आप भेज सकते हैं। ओके, तो कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। तो यहाँ पर नंबर 2 पे आपको क्या करना है कि जो भी आपका नाम है, आपका नाम कहाँ पर है, आपके 10th के सर्टिफिकेट में जो भी आपका नाम है वो यहाँ पर आपको फिल करना है सेम तरीके से।
देन आपका फादर नेम वो आपको फिल करना है। फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ है, आपके टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपको फिल करनी है। देन आपको नेशनलिटी इंडियन फिल करना है। देन विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, यानी कि आपकी बॉडी पर कोई ऐसा चिन्ह, कोई ऐसा निशान जहां से आपकी पहचान हो सके, वो आपको कोई दो ऐसे निशान आपको बताने हैं। ध्यान से सुनिए, दो बताने हैं, एक से काम नहीं चलेगा, दोनों आपको बताने होंगे। देन आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपको राइट साइड में एक बॉक्स दिख रहा होगा, तो इस बॉक्स में आपको अपनी फ़ोटो चिपकानी है और वो फोटो आप सेल्फ अटेस्टेड करेंगे, यानी कि इस फोटो पर आपको अपनी फ़ोटो चिपकाने के बाद अपने साइन करने होंगे। ओके, फिर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको बताना है अपनी कैटेगरी के बारे में कि आपकी कैटेगरी कौन सी है, S C, S T, O B C, general, E W S, वो यहाँ चीज़ आपको बता देनी है। देन आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यानी कि आप किस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, उस पोस्ट के जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है और जो भी आपकी डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है वो चीज़ यहाँ पर आपको फिल करनी है कि सबसे पहले आपके कौन सी कक्षा है, कौन सी क्वालिफिकेशन है, उसका नाम, फिर आपने पास कब की थी, देन आपका डिवीजन कौन सा है। आपको डिवीजन के बारे में बता देते हैं कि अगर आपके अबोव सिक्सटी परसेंट है तो आपका फर्स्ट डिवीज़न, अगर आपके फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट है तो आपका सेकंड डिवीज़न, और अगर आपके बिलो फिफ्टी परसेंट है तो आपका थर्ड डिवीज़न यहाँ पर माना जाता है। देन आपको अपनी परसेंटेज है वो बतानी है और फिर आपने किस बोर्ड से अपनी जो है क्वालिफिकेशन पास की है उस बोर्ड का नाम, उस बोर्ड का नाम आपको यहाँ पर फिल कर देना है। देन आपको नीचे आना है और जिस भी पोस्ट के लिए फॉर्म आप अप्लाई करने वाले हैं, अगर आपके पास उसका एक्सपीरियंस है तो आप लोग यहाँ पर लिख दीजिएगा। फिर आपका जो मैरिटल स्टेटस है कि आप मैरिड हैं अनमैरिड हैं वो आपको फिल करना है। फिर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस क्या है विद पिन कोड आपको फिल करना है। देन आपका परमानेंट एड्रेस क्या है विद पिन कोड आपको वो फिल करना है। और फिर आपका कॉन्टैक्ट नंबर, सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे और फिर आपकी ईमेल आईडी लिखेंगे, वो चीज़ यहाँ पर आपको जो है वो फिल कर देनी है। फिर आपको नीचे आना है और नीचे आने पर यहाँ पर आपको क्या करना है कि आप किस जगह से फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं, किस डेट को अप्लाई करने वाले हैं, वो चीज़ फिल करनी है। यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर करने हैं और यहाँ पर जो आपका लेफ्ट थंब इंप्रेशन है वो यहाँ पर आपको जो है वो लगा देना है। फिर आपको दूसरा पेज है, यहाँ पर आपको सॉरी एक ही पेज होने वाला है, इस एक पेज को आपको प्रिंट आउट करवाना है या फिर आपको अपने हाथ से हैंड नोट पे आपको यहाँ पर फिल करके फॉर्म आपको भेज देना है। इसके साथ आप बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगाने हैं, बस ये एक पेज आपको फिल करना है, ज़्यादा कुछ आपको इसमें झंझट नहीं होने वाला है। देन आपको बात करते हैं डॉक्यूमेंट के बारे में कि इस फॉर्म के साथ आपको डॉक्यूमेंट कौन कौन से भेजने हैं और कहां पर फॉर्म भेजना है, तो वो सुन लीजिए। तो यहाँ पर आपको हमने बताया था पहले वीडियो में कि आपकी जो पोस्ट रहने वाली है वो आपके सब ऑफिस के अकॉर्डिंग रहने वाली है। तो आप किस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करेंगे, वो पोस्ट आपके कहाँ पर रहने वाली है, उसका एड्रेस आपको देखना है, कहाँ पर देखना है।
तो यहाँ पर आपको जो एड्रेस है वो आपको बताया गया है और जो हमने पहले आपको वीडियो प्रोवाइड करवाई थी उस वीडियो में हर एक पोस्ट की एड्रेस डिटेल आपको हमने बताई थी। तो आपको क्या करना है कि जहाँ से फॉर्म आप अप्लाई करेंगे, जैसे कि अगर आप मुंबई में अगर आप जंजीरा में फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं तो आपको ये एड्रेस भरना है। देन अगर आप रत्नागिरी फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपको ये एड्रेस फिल करना है। देन आप नीचे आएंगे और नीचे आने पर कोची के लिए, गोवा के लिए, कावरती के लिए, दमन के लिए आपका अलग अलग एड्रेस रहने वाला है। तो आप लोग ध्यान दीजिए कि आप जो पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं उसका यहाँ पर सब ऑफिस है कौन सा है। ओके, तो आपको नीचे आना है और नीचे आने पर क्या करना है कि जो भी मैंने आपको परफॉर्म बताया है ना एप्लीकेशन फॉर्म का, वो आपको फिल करना है और उसके साथ कुछ आपको डॉक्यूमेंट लगाने हैं। डॉक्यूमेंट कौन कौन से, तो वो ध्यान से सुनिए। यहाँ पर आपका एक डॉक्यूमेंट आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, यानी कि आपकी जो पोस्ट की एसेंशियल क्वालिफिकेशन है उसकी फोटोकॉपी आपको लगानी है। ओके, देन आपको लगाना है एज प्रूफ। एज प्रूफ के तौर पर आपको जो टेंथ की मार्कशीट है वो आपकी चल जाएगी, आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। देन आपका ड्राइविंग लाइसेंस है, अगर आप लोग ड्राइविंग के पोस्ट फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं तो आपको ड्राइविंग लाइसेंस लगाना होगा। देन आपको क्या करना है, देन आपको लगाना है ट्रेड सर्टिफिकेट, यानी कि अगर किसी भी ट्रेड में आपके किसी भी पोस्ट में कोई एसेंशियल क्वालिफिकेशन ट्रेड सर्टिफिकेट है तो आपको वो लगानी होगी। देन आपको क्या लगाना है, देन आपको लगाना है कास्ट सर्टिफिकेट, कौन सी आपकी कैटेगरी का, S C, S T, O B C, E W S. अगर आप इन कैटेगरी में से किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको अपने कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर दिखानी होगी। और फिर आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, यानी कि अगर किसी पोस्ट में आपका एक्सपीरियंस एसेंशियल है, डिजायरेबल है और आप लगाना चाहते हैं तो वो आपको यहाँ पर दिखाना होगा। इसके साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो भी लगानी होगी और फिर आपको एक ओरिजिनल आइडेंटिटी प्रूफ आपको जो है वो उसके फोटोकॉपी लगानी होगी, जो कि आप आधार कार्ड वगैरह लगा सकते हैं। बस ये डॉक्यूमेंट है जो कि आपको यहाँ पर क्या करने हैं, अपने डॉक्यूमेंट आपको जो है इसके फॉर्म के साथ लगा देने हैं। इसके साथ ही साथ आपको एक चीज़ और नोट करनी है कि जो फॉर्म आप लोग भेजने वाले हैं ना, वो मात्र आपको दिखेगा ऑर्डिनरी पोस्ट से भेजना है, आपको स्पीड पोस्ट है, रजिस्टर पोस्ट आपको नहीं करवानी है, आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। केवल आपको जो ऑर्डिनरी पोस्ट है उसी तरीके से आपको अपना फॉर्म भेजना है। और जो फॉर्म आप लोग भेजने वाले हैं जिसमें आप लोग अपना एप्लीकेशन फॉर्म अपने डॉक्यूमेंट लगाने वाले हैं और साथ ही साथ आपको एक सेल्फ एड्रेस का एनवलप डाल देना है। ये सभी चीज़ें आपको एक कागज़ के अंदर डालने का एनवलप के अंदर डालनी है और उसके ऊपर आपको क्या लिखना है, application for the post of, और फिर आपकी कैटेगरी, वो चीज़ आपको अपने दोनों सबमिट कर देनी। फिर आपका एड्रेस और अपना सेल्फ एड्रेस उस फॉर्म के ऊपर आपको, उस एनवलप के ऊपर आपको लिख कर अपना फॉर्म भेज देना है। ओके, तो यह आपकी प्रोसेस होने वाली है आपके indian coast guard के फॉर्म को अप्लाई करने के बारे में। उम्मीद है कि अब आपको कोई डाउट नहीं बचा होगा। यहाँ पर जो भी प्रोसेस हमने आपको बताई है, अगर आप इस तरीके से अपना फॉर्म फिल करते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है कि आपका एडमिट कार्ड हंड्रेड परसेंट आपका वापस आएगा। ओके, तो ये थी जानकारी, जरूर से जरूर आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपका इस सवाल में कोई और डाउट है इस भर्ती के बारे में, indian coast guard की भर्ती के बारे में, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसके अलावा हमने आपको वीडियो प्रोवाइड की हुई है, वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जुड़े रहिएगा। जय हिंद।